हेलो दोस्तों, सभी को नमस्कार, सभी को जोहार और आपका स्वागत है लास्ट चांस आईएएसपीसीएस में। द हिंदू का द हिंदू का एक टॉपिक है FINANCE COMMISSION और उसको डिस्कशन करना है सिक्सटीन FINANCE COMMISSION के बारे में। आज बताएँगे कै, कैसे मतलब अर्बन और आपका पंचायती राज में कैसे मतलब फाइनेंस का फिनेंशियली यानी यानी पैसे की कितना कमी है और कैसे मतलब वर्क करता है, ठीक है। तो बिफोर आप मतलब बिफोर डिस्कशन फर्स्ट ये जानना चाहते हैं कि आई होप आप लोग अच्छा पढ़ाई कर रहे होंगे और टेंशन फ्री फ्री होंगे, स्ट्रेस फ्री होंगे और पढ़ाई पे जम के फोकस कर रहे होंगे। तो चलिए चलते हैं, है ना, डिस्कशन करते हैं। महात्मा गांधी जी का एक कोटेशन है, है ना, in a gentle way you can shake the world, है ना, एक विनम्र तरीके से आप दुनिया को हिला सकते हैं, ठीक है। तो ये मतलब एक सिंपल, आप सिंपल रहिए, सिंपल लाइफ जिए, है ना। देखिए आप और सिंपल काम करते रहिए, है ना, काम करते रहिए, देखिए आप दुनिया को कुछ ना कुछ एक दिन कर सकते हैं। तो ये आपका कोटेशन था, ठीक है। और थॉमस अल्वा एडिसन का एक फेमस है कि there is a no substitute for hard work. Hard work का कोई अल्टरनेट तरीका नहीं है भाई, है ना। आपको काम करना, आईएएस बनना है तो आपको पढ़ना पड़ेगा, बगैर पढ़े हुए आप कुछ नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका इतना था। तो द हिंदू का डिस्कशन करते हैं और इंडियन एक्सप्रेस का पीआईबी से जो रिलेटेड क्वेश्चन है, तो मेंस से और पीटी दोनों का ये काम आएगा, है ना, मेंस और पीटी दोनों में काम आएगा। तो चलिए चलते हैं ना, एडिटोरियल फाइनेंस आज हम करेंगे FINANCE COMMISSION क्या है ना, FINANCE COMMISSION कैसे काम करता है, है तो और इसमें देखते हैं कि क्या क्या प्रोविजन है। सिस्टम आप अभी सिक्सटीन FINANCE COMMISSION चल रहा है, मतलब फिफ्टीन हो गया है और सिक्सटीन मतलब ये गठित किया गया है। तो इसमें मतलब अभी है एजेंडा मतलब सिक्सटीन फाइनेंस का क्या है अभी, है ना, एजेंडा क्या होगा जो कि मतलब 26 से लेके 25 26 से लेके 31 तक रहेगा, तो इसका एजेंडा क्या होगा, है ना। अभी तो जो चल रहा है तो फिफ्टीन FINANCE COMMISSION वो तो चल ही रहा है, लेकिन इसका भी अभी सिक्सटीन का सोलहवीं का एजेंडा क्या रहेगा। इसका चेयर है आपका अरविंद पनगड़िया है, है ना। इसका देख लीजिएगा जो नीति आयोग, नीति आयोग का चेयरमैन भी रह चुके हैं ये, है ना, चेयरमैन सॉरी ना, वाइस मतलब वाइस चेयरमैन रह चुके हैं ना। नीति आयोग का चेयरमैन प्रधानमंत्री होता है, है ना, इसलिए गलती से हो गया ये, गलती से बोल दिया है ना। लेकिन ये अरविंद पनगड़िया जो है ये नीति आयोग का फर्स्ट वाइस चेयरमैन रह चुके हैं ना। तो ये है। अभी ये न्यूज़ में क्यों था? न्यूज़ में इसलिए था, इसलिए था कि आपका इंडिया में, इंडिया में जो लोकल गवर्नमेंट है, हाँ, आप लोग जानते ही हैं, आप लोग जानते हैं सेवेंटी थर्ड है ना, सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट करके, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट करके आपका पंचायती राज और नगर पंचायत जोड़ा गया है ना। कब जोड़ा गया है ये बताइएगा, है ना, ये बताइएगा डेट कब जोड़ा गया है।
ठीक है, तो इसमें वही बोल रहा है कि हमारे कंट्री में किस तरह मतलब डेवोल्यूशन करता है, पैसा कितना मतलब लोकल गवर्नमेंट को देता है और सेंसस क्यों इम्पोर्टेंट है, है ना, सेंसस क्यों इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट है और द, दूसरी कंट्री में क्या फॉलो करता है, ये मतलब इसमें बोलने बोलने का यही मेन ये आर्टिकल का है, ठीक है। क्वेश्चन है आपका, देखिए क्वेश्चन है आपका, discuss the evolution and the relevance of the finance commission in India, है ना, and the reason for sharing resources between the centre and states, ये आपका क्वेश्चन है। आप डिस्कस कीजिए, डिस्कस कीजिए एवोल्यूशन कैसे मतलब FINANCE COMMISSION का एवोल्यूशन हुआ, क्या रेलिवेंस है अभी है, क्या ये मतलब ज़रूरी है FINANCE COMMISSION, तो ये आपको बताना है, ठीक है। और ये शेयरिंग है ना, रीज़न फॉर शेयरिंग रिसोर्सेस मतलब क्या रीज़न है, ये शेयर, शेयर क्यों करता है जबकि एक एडवाइजरी बॉडी है ये, ठीक है। तो इतना हो गया इसका। अभी तक जो स्टोरी है तो सिक्सटीन FINANCE COMMISSION है, ये बनाता कौन, कौन सा आर्टिकल में, आर्टिकल 280 है ना, आर्टिकल 280 में इसको बनाया जाता है और ये प्रेसिडेंट द्वारा बनाता है, ठीक है, ये प्रेसिडेंट द्वारा बनाया जाता है एवरी 5 ईयर है ना, एवरी, एवरी 5 ईयर, ये ध्यान में, ध्यान में रखिएगा, है, ठीक है, एवरी 5 ईयर इसको बनाया जाता है, ठीक है। तो इसमें है ये आपका, और ये बताता क्या है आपका FINANCE COMMISSION, ये बताता है फोकसिंग ऑन डेवोल्यूशन, है ना, सेंटर और स्टेट में कैसे मतलब सेंटर में जो कॉन्सोलिडेटेड फंड संचित निधि में जो पैसा है, है ना, तो उसको सेंटर और स्टेट में कैसे बांटा जाए, सेंटर और स्टेट में कैसे बांटा जाए, ये फॉर्मूला बताता है ये, है ना। FINANCE COMMISSION ये कुछ नहीं है, ये फॉर्मूला बताता है भाई कौन सा क्राइटेरिया आपको फॉलो करना है, है ना, स्टेट को पैसा देने में, सेंटर को कितना रख, पैसा रखना है, ये बताता है, ठीक है। तो वही सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुआ और लोकल बॉडी बनाया, बना दिया गया है ना। बनाने के बाद इसको फेडरल सिस्टम में एक अहमियत दिया, दिया गया है ना, रिकॉग्नाइज किया गया है, ये यहाँ तक आया है ना। ये जो स्टेट FINANCE COMMISSION जो ये जो है लोकल बॉडी को जो ऑगमेंट करता है, ये आर्टिकल दो, आर्टिकल 280 क्लाउज 3 बीबीसी है ना, बी बी और सी क्लाउज सी, ये मैंडेटरी करता है कि मैंडेट करता है कि FINANCE COMMISSION रिकमेंड करे कि स्टेट कंसोलिडेटेड फंड जो है, राज्य का संचित निधि है, उसको कैसे ऑगमेंट किया जाए, है ना, कैसे उसको और पैसा मिले, कहाँ से मिले, ताकि वो जो है आपको पंचायत और म्युनिसिपैलिटी यानी पंचायत और नगर पालिका को सपोर्ट कर सके, है ना। कौन सपोर्ट कर सके, state consolidated fund of India से पैसा, यानी राज्य सरकार जो है, स्टेट गवर्नमेंट है, स्टेट गवर्नमेंट इसको पैसा दे, है ना। तो कैसे, जब पैसा रहेगा तब ना, state finance, state consolidated fund of India में पैसा रहेगा तब तो ये पैसा देगा, ऐसे थोड़ी दे सकता है। तो ये आपका कहानी है यहाँ तक, ठीक है। तो आगे चलते हैं।
व्हाट अबाउट सिटी, है ना, सिटी के बारे में आपका क्या मतलब राय है ये बताइए। सिटी के बारे में आपका क्या है? एक है the national commission for urbanisation, ये है जो कि 90 मिड एटीज में इसका कहना था कि ये सिटी जो है ना इंजन ऑफ ग्रोथ है, है ना। इंडिया का जीडीपी जो ग्रोथ हो रहा है ये इंजन ऑफ ग्रोथ है, है ना, यानी इंजन है इंडियन जीडीपी का। लेकिन इससे भी ज़्यादा कहीं मतलब निकल के आया, इसलिए निकल के आया सिटी जो है अराउंड 66% जो है ना जीडीपी का कंट्रीब्यूट करता है, और यहाँ से गवर्नमेंट का टोटल रेवेन्यू का 90% यहाँ से मिलता है, सिटी से मिलता है, ठीक है। तो ये आपका दिया है, इसलिए सिटी बहुत ही इम्पोर्टेंट हो जा हो जाता है। आपका एक वेल प्लान्ड मतलब डेवलपमेंट होना चाहिए सिटी में, ताकि मतलब और डिस्टर्बेंस ना हो। आप लोग देखे होंगे कि मतलब दिल्ली हो गया, दिल्ली हो गया या तो तमिलनाडु हो गया, कर्नाटका हो गया, आप देखे होंगे कि सिटी में फ्लड आ गया, सिटी बह रहा है। बेंगलुरु में कुछ दिन मतलब पता चला कि मतलब फ्लड आ गया है ना, तमिलनाडु में फ्लड आ गया। तो इससे क्या होता है कि काम जो काम काज जो होता है ना, जो वर्किंग इंडस्ट्री सारा है ना, तो उसको काम में ठप पड़ जाता है। तो उसमें सिटी में अगर ठप पड़ गया तो भाई आपका जीडीपी कहीं ना कहीं नीचे जाएगा, है ना। तो ये आपका इंपॉर्टेंट याद रखिए। सिटी के बारे में लिखना आए, है ना, तो ये आप लिख सकते हैं कि the national commission on urbanisation का कहना है कि सिटी जो है एक मतलब सिटी है इंजन ऑफ ग्रोथ है, और उससे भी ये जो है ना जीडीपी में 66% जीडीपी में कंट्रीब्यूट करता है, और आपका गवर्नमेंट का जो टोटल रेवेन्यू है आपका 90% यहाँ से आता है। तो इसको आप देख लीजिएगा, है ना। इसमें कहा जाता है कि मतलब ओवरऑल डेवलपमेंट कंट्री का ओवर ओवरऑल डेवलपमेंट सिटी से ही होता है, ठीक है। जबकि यहाँ यहाँ प्रॉब्लम ये है कि इनसफिशिएंट यहाँ मतलब जो है क्या है, इनसफिशिएंट ये इंफ्रास्ट्रक्चर यहाँ प्रॉब्लम है। वर्ल्ड बैंक का एक रिपोर्ट है, वर्ल्ड वर्ल्ड बैंक का एक एस्टिमेट एस्टिमेट है कि अगला दस साल है, नेक्स्ट दस साल जो है, अगला दस साल है ना, यानी मतलब नेक्स्ट डेकेड, एक डेकेड मीन्स दस साल, सिटी को आठ सौ चार चालीस बिलियन लगेगा। क्यों? बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलपमेंट करने के लिए, है ना। कोई भी सिटी है इंडिया में है या कहीं भी है, तो इंडिया में है तो कोई भी सिटी है तो उसको 840 बिलियन लगेगा वहाँ का बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए अगला 10 साल। बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर मीन्स मतलब हेल्थ हो गया आपका, ड्रिंकिंग वाटर हो गया है ना, सीवरेज सिस्टम हो गया, तो ये सब ये सब है, रोड हो गया, ये सबको ओवरफ्लाई हो गया है ना, तो ये सबको डेवलपमेंट करने के लिए आठ सौ चालीस बिलियन लगेगा अगला दस साल तक, तब बेसिक अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर ठीक हो सकता है। ये आपका वर्ल्ड बैंक का एस्टिमेट है, ठीक है।
इसमें कहता है कि अग, एक, मतलब अभी तक ग्यारहवीं ग्यारहवीं सिटी ग्यारहवीं FINANCE COMMISSION जो मतलब दिया गया है अभी तक जो है ना रिमांड मतलब यहाँ पैसा ठीक नहीं मिला, अभी तक इनएडिक्वेट पैसा मिला है, ठीक है। फिनांस अच्छा मतलब है ना पैसे अच्छा से नहीं मिला है ग्यारहवीं तक, है ना। इसमें कहा जाता है कि यहाँ जो है हेल्थ मतलब जो नगर पालिका का हेल्थ है बहुत ही ख़राब है, ठीक है, यहाँ का मतलब ख़राब है। और ये जो है ये इससे ख़राब होने की वजह से क्या इफेक्ट करता है, सिटी का प्रोडक्टिविटी ख़राब कर देता है, ठीक है, क्वालिटी ऑफ लाइफ होता है वो ख़राब होता है, ठीक है। आप ये देखिए, है ना, रैपिड अर्बनाइजेशन, है ना, आप देखिए रैप अभी क्या चल रहा है, रैपिड अर्बनाइजेशन हो गया, बहुत तेजी से अर्बनाइजेशन बढ़ रहा है और विदाउट अप्रोप्रिएट स्केल, है ना, कोई भी मतलब वहाँ स्केल नहीं हो रहा है, जिससे क्या होगा, जिससे क्या होता है कि एडवर्स इफेक्ट पड़ जाता है डेवलपमेंट में। तो ये देखिए सब अभी कहाँ जा रहा है, चलो भाई सिटी चले, है ना, सिटी। गाँव में जैसे अभी बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, इंडस्ट्री नहीं लगा हुआ है, वहाँ का आदमी मोस्टली जैसे एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर करके, है ना, एग्रीकल्चर करके कहाँ जाएगा, सिटी भागता है ना, सिटी भागता कि चलो कमा के आए, छः सात महीना कमाएँगे, दो तीन लाख कमा ही जाएँगे, फिर मतलब छः महीना एग्रीकल्चर करेंगे। तो सिटी पे बहुत ज़्यादा बर्डन है, तो ये आप देखिए, है ना। आगे है एक है अब इंटर गवर्नमेंटल ट्रांसफर, है ना, यही जो है आपका सिटी में पैसा ट्रांसफर कर, अर्बन, अर्बन बॉडी में पैसा ट्रांसफर करता है, जो कि मतलब इंडिया में, इंडिया में अभी कितना है, इतना ही पैसा ट्रांसफर करता है। इंडिया में जो ट्रांसफर अबाउट 0.5% ऑफ जीडीपी का ट्रांसफर जो है आपका अर्बन लोकल बॉडी को करता है, ठीक है, जो कि लोअर देन मतलब ये बहुत ही कम है अदर डेवलपिंग कंट्री, कंट्री के कंपेयर में बहुत ही कम। अदर डेवलपिंग कंट्री में टोटल का जैसे मतलब जीडीपी का टू, दो से पाँच परसेंट जो है ना पैसा ट्रांसफर करता है आपका मतलब, आपका इंटर गवर्नमेंटल बॉडी यानी अर्बन लोकल बॉडी में इतना पैसा, जबकि इंडिया में zero five, zero point five percent G D P का ही करता है। अगर और देखा जाए साउथ अफ्रीका में two point six percent, two point six percent करता है, मैक्सिको में एक स-, ए, वन पॉइंट सिक्स परसेंट करता है, फिलीपींस में देखा जाए कि दो दशमलव पाँच परसेंट करता है, ब्राज़ील में पाँच दशमलव वन परसेंट करता है। इतना जीडीपी का ट्रांसफर किसको करता है, सिटी, सिटी का अर्बन लोकल, लोकल बॉडी है उसको ट्रांसफर करता है पैसा, ताकि एक अच्छा वेल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हो, हो सके, है ना। तो यही सब यहाँ दिया गया है। ये भी कहा गया है कि मतलब आईजीटी अभी क्या प्रॉब्लम है, रेवेन्यू जो है इसका घट गया है, कभी मतलब इसका रेवेन्यू प्रेडिक्टेबिलिटी होता है, कभी बढ़ता है कभी घटता है, तो इससे क्या है वनरेबल ग्रुप है उसको प्रॉब्लम हो, हॉरिजॉन्टल इक्विटी में इफेक्ट पड़ेगा, ठीक है, ये दिया हुआ है। एक चीज़ और दिया है क्रूशियल, ये दिया है, इसमें दिया है कि इसका ऑन रेवेन्यू नहीं होता भाई, जब तक के मतलब रेवेन्यू इसका अब अर्बन लोकल बॉडी का अच्छा रेवेन्यू नहीं है, जब तक इम्प्रूव नहीं हो जाए तब तक जो है पैसा गवर्नमेंट को अच्छा ट्रांसफ़र करना चाहिए, 2.5 से मतलब ज़्यादा ही ट्रांसफ़र करना चाहिए, लेकिन लेकिन अभी नहीं कर रहा है, ठीक, सपोर्ट चाहिए इसको। अब कह रहा है, अब कह रहा है what about the taxation system, है ना, ये तो समझ गए हैं कि मतलब ये क्या प्रॉब्लम है, पैसा कितना आता है अर्बन लोकल बॉडी, लेकिन टैक्सेशन सिस्टम का क्या प्रॉब्लम है, ये टैक्सेशन पावर भी तो दिया है। लेकिन यहाँ कह रहा है कि जीएसटी जब इंट्रोड्यूस किया है 2017 में, वहाँ से आपका इसका जो टैक्स रेवेन्यू घट गया है, किसका, अर्बन लोकल बॉडी का टैक्स रेवेन्यू घट गया है, क्योंकि यहाँ प्रॉपर्टी टैक्स जो है इसको हटा दिया है ना, प्रॉपर्टी टैक्स है जो कि मतलब 2012-13 में 23% टोटल आता था, ठीक है, अभी अभी जाके आपका नौ परसेंट है, नौ परसेंट आता है, ठीक है। तो इससे मतलब इसका रेवेन्यू बहुत कम होता है। स्टेट FINANCE COMMISSION इसको रिकमेंड सात परसेंट किया है, जैसे मतलब ये सात ही परसेंट इसको मतलब अठारह उन्नीस में सात परसेंट बोला कि देना है, है ना, तो यही सब सारा दिया है। तो ये आपका जीडीपी का नेसेसरी मतलब increase the quantum of IGT as percent मतलब नेसेसरी है, ठीक है। एक चीज़ है 74 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट हुआ, उसमें मतलब उसमें क्या हुआ है, इसमें एम टू मतलब इसको बोला गया है, इसमें बोला गया था कि मतलब अर्बन लोकल बॉडी है उसको फाइनेंशियली मतलब स्ट्रेंथ करना है, और इसमें जो है ना, लेकिन इसमें क्या progress over three decade fall out है ना, इसमें मतलब जो है और घट गया है भाई, है ना, ये कहा रहा है। लेकिन तेरहवीं FINANCE COMMISSION बोला मतलब बोल मतलब ऑब्जर्व किया कि पैरेलल एजेंसी और बॉडी जो है, ये पैरेलल एजेंसी और बॉडीज जो है, इसका मतलब जो है ना लोकल गवर्नमेंट बॉडी दोनों फाइनेंशियली और ऑपरेशनली इसका घटा दिया है, मतलब और कमजोर कर दिया है। एमांसिकुलेटिंग मीन्स मतलब और कमजोर करना, निर्बल कर देना है, है ना, फाइनेंशियली भी कम है और ऑपरेशनली भी कमजोर कर दिया है। कौन ये कह रहा है आपका थर्टीन FINANCE COMMISSION ये ऑब्जर्व कर, ऑब्जर्व कर रहा है पैरेलल एजेंसी और जाके पैरेलल बॉडीज मतलब अगर है कोई तो और कमजोर कर रहा है। लोकल गवर्नमेंट मतलब सपोर्ट, ये जो है लोकल गवर्नमेंट का सपोर्ट आपका जो यूनियन से भी चाहिए और स्टेट से भी चाहिए। क्या चाहिए? फंड चाहिए आपको, है ना, फंक्शनरी चाहिए, है ना, अच्छा से फंक्शन कर सके, टेक्निकल एड चाहिए इसको, है ना, ता, तब जाके, तब मतलब हाँ ये हो गया आपका। लेकिन पैरेलल एजेंसी और इसको डिस्टॉर्ट कर दिया है, कोई पैरेलल एजेंसी आपका ये है और इसको डिस्टॉर्ट में से और ख़राब कर दिया है, ये अब मतलब आपका लोकल गवर्नमेंट रोल है ना, और ख़राब किया है। जैसे प्रोग्राम है ना, एमपी लैड हो गया, असेंबली वाला है, ये आपका डिस्टॉर्ट और डिस्टॉर्टिंग करता है, फेडरल स्ट्रक्चर और ख़राब करता है, ये सब है ना। तो ये।